आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से step by step plazzo की cutting and stitching बताऊंगी। अगर आप बिगनर्स भी हैं तो ये स्टेप्स फॉलो करके ईज़िली plazzo की कटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास plazzo कट करने के लिए सवा दो मीटर फैब्रिक है।
Hello friends, myself Dolly, welcome you in Dolly Design Studio. It's a one stop destination to want to learn designing. इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
यहाँ पर टोटल फैब्रिक को मैंने एक फोल्ड किया है और फिर एक और फोल्ड किया हुआ है। अभी ऐसे हमारी फोर लेयर्स बन जाती हैं। plazzo की कटिंग के लिए फोर मेज़रमेंट चाहिए, लेंथ, वेस्ट, हिप और बॉटम। ये plazzo कट करने के लिए हम बैक और फ्रंट पार्ट को साथ में ही कट करते हैं। ये plazzo मैं फुली इलास्टिक बनाऊंगी, तो इलास्टिक डालने के लिए सबसे पहले मैं ऊपर से टू इंच का मार्जिन रख लूँगी। मार्जिन रखने के बाद अभी हम सभी निशान को सीधा कर लेंगे। अभी हम plazzo की लेंथ रखेंगे। मैं plazzo की लेंथ 38 इंच रखूँगी, तो हम 38 इंच पर निशान लगा लेंगे। बॉटम से वन एंड हाफ इंच मैं फोल्डिंग के लिए रख लूँगी। अभी हम हिप का निशान लगाएंगे। हिप का निशान लगाने के लिए हमें round the hip plus loosening plus margin को फोर से डिवाइड करना होता है। मेरी मेज़रमेंट में 39 हिप है, फोर मैंने लूजिंग लिया है और टू इंच मार्जिन के लिए रखा है, तो 45 बनता है। 45 को फोर से डिवाइड करने पर 11.25 आते हैं, तो मैं हिप की निशान 11.25 पे लगा लूँगी। आसन रखने के लिए मैं 11.25 इंच का मार्किंग नीचे भी कर लूँगी और इस लाइन को सीधा कर लेंगे। अभी हम क्रोच लेंथ और आसन रखने के लिए हिप को फोर से डिवाइड करेंगे प्लस टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में 39 इंच को फोर से डिवाइड किया तो 9.75 आते हैं। उसमें टू इंच एक्स्ट्रा ऐड करके 11.75 पे निशान लगाना है। यहाँ पर हम आसन रख लेंगे। इस पॉइंट से अब हम टू इंच एक्स्ट्रा में मार्किंग कर लेंगे और आसन की शेप दे लेंगे।
आसन की मार्किंग करने के बाद हम राउंड द बॉटम लेंगे। तो मैं यहाँ पर 12 इंच का बॉटम रखूँगी। अभी मैं शेप स्केल से इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने शेप स्केल को कैसे रखा है। आपको ऐसे ही शेप स्केल को रख के बॉटम को और आसन से मिला देना है। यहाँ पर हमारे plazzo की मार्किंग करके कंप्लीट हो गई है। तो अभी मैं इसको कट करूँगी। इस plazzo में बैक और फ्रंट पार्ट को अलग से कट करने की ज़रूरत नहीं होती है। plazzo की कटिंग के लिए हम मार्किंग से आधा आधा इंच बढ़ाकर plazzo को कट कर लेंगे। अभी ये हमारा plazzo कट कर रेडी हो गया है। अभी हम इस plazzo की stitching करेंगे। stitching करने के लिए हम सबसे पहले plazzo की दोनों लेग्स को अलग-अलग से स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर हाफ हाफ इंच का मार्जिन छोड़कर हम दोनों लेग्स को अलग-अलग स्टिच कर लेंगे और फिर नीचे बॉटम को भी फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों लेग्स को अलग-अलग हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के स्टिच कर लिया है। अभी हम एक लेग को उल्टा रहने देंगे और एक लेग को सीधा कर लेंगे। जिस लेग को हमने सीधा किया है उसको हम उल्टी वाली लेग में डालेंगे और इस तरह एडजस्ट करेंगे कि हम आसन की सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर हम दोनों लेग्स को ज्वाइन करके आसन की सिलाई लगाएंगे। आसन की सिलाई हम एक साथ लगाएंगे। जब हम plazzo को इस तरह रेबदार सिलते हैं तो सिलाई नहीं निकलती है। अब यहाँ पर हम आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़कर आसन की सिलाई कर लेंगे। अभी हम plazzo के बॉटम की सिलाई भी लगा लेंगे। इसमें पहले हाफ इंच फोल्ड करके और फिर एक इंच फोल्ड करके हम दोनों बॉटम्स को सिल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने आसन की सिलाई लगा ली है और उसके बाद मैंने बॉटम्स को भी फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर plazzo हम फुली इलास्टिक बनाएंगे तो हम इलास्टिक बेस्ट के साइज़ के अकॉर्डिंग डालेंगे। इलास्टिक डालने के लिए हमें राउंड द बेस्ट में माइनस फाइव करना है। तो इस तरह मेरे थर्टी टू इंच आते हैं, तो मुझे इलास्टिक चाहिए थर्टी टू इंच। तो अभी मैं थर्टी टू इंच की इलास्टिक कट कर लूँगी।
इलास्टिक डालने के लिए या तो हम साथ-साथ में भी इलास्टिक डाल सकते हैं और फोल्ड कर सकते हैं, और अगर आपको अलग से इलास्टिक डालनी है तो हमें पहले से फोल्ड करना है और फिर बाद में इसमें इलास्टिक डाल देनी है। मुझे इलास्टिक डालने का सबसे इजी वे लगता है कि पहले हम इलास्टिक को सिल लेते हैं और उसके बाद में साथ-साथ में ही सिलते हुए इलास्टिक को डालते जाते हैं। अभी आप, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इलास्टिक के दोनों सिरों को सिल लिया है और अभी हम इसको plazzo में डालेंगे। plazzo में डालने के लिए हम इलास्टिक को plazzo में ऐसे करके डाल देंगे और फिर इसको साथ-साथ में सिलते जाएंगे। जब हम इलास्टिक को साथ में सिलते जाते हैं तो हमें इलास्टिक को सिलाई के नीचे नहीं लेना होता है। अभी मैं इलास्टिक को plazzo में डाल दूंगी और बीच में भी एक सिलाई लगा दूंगी जिससे इलास्टिक घूमेगा नहीं। अभी मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि मैंने इलास्टिक को plazzo में डाल दिया है और बीच में भी एक सिलाई लगा दी है। अभी हमारा इलास्टिक घूमेगा नहीं। इस तरह हमारा plazzo बनकर रेडी हो गया है। Thank you for watching.